जालंधर के एक निजी होटेल में कश्मीर सिंग धन्जु द्वारा लिखित तीसरी पुस्तक पलकों की छाओ और ग्लोबैंसी कमपनी मीडिया द्वारा तयार किया गया गीत ट्रस्ट को रिलीस किया गया इस करिक्रम का आयोजन सनी ओलख द्वारा किया गया जिसमें शहर के गनमानने लोगों ने बढ़ चड़ कर भाग लिया इस मौके पर लेखक कश्मीर सिंग धन्जु ने बताया कि ये उनके द्वारा लिखित तीसरी पुस्तक है जबकि ट्रस्ट उनके द्वारा लिखा हुआ पहला गाना है जिसे शान कोट रंजा और गिन्नी माही ने गाया है जो की श्रोताओं को काफी पसंद आएगा इस मौके पर सभी ने कश्मीर सिंग धन्जु को इसके लिए शुब काम नाई दी जालंधर सेहल चल के लिए सुरंदर बाबा की रिपोर्ट आरे आलू का परिशासी का जियां आप सब्सक्राइब है बहुत पहुत है भंचन थे पंजाबी जो के जिवें पाईशाब होना ने शुरुआ की ती मा दे बगैर पंजाबी ती पंजाबी बोली बिल्कोल ही अदूरी है सब्सक्राइब है जे मा ना हुंदी ती ना हुंदी जे ती ना हुंदी नू ना हुंदी नई सी होना ना नियत दोती ना ही खंडडी शाणे हंदी तन्जू ने सी जगते होना जेकर जगते बाना हंदी जो हुमारे सिंगर है रशाण इनकी आवास बहुत अच्छी है इनोने गिन्नी माई की साथ जाना गया है बहुत ही प्यारा रोमेंटिक साओं है सबसे पहले थेंक्यू बोला चाओंगा सानी सर्गाजी लोगे मुझे प्रोजेक्ट दिया बहुत सुंदर था और कश्मीर सर के लिरिक्स थे जो कि भूँछ से लिरिक्स थे बहुत अच्छा लगा काम करें मुझे सब लोगोने चागां किया अउमीद है आप सब लोग आने को पसंद करोगे हमने थोड़ा सा रोमेंटिक क्यूट सोंक जो भी पंजाब में चल रहे नहीं साशीकाल जी मेराजकुमार साकीत इनाल ने मेरे म्यूजिक डिरेक्टर सन्य ओलग जी आज जिसी पलका दी छामे केश्मीई सिंता अच्छुजी ने भूक रिलिस गती एदे करता ददा जिनने भी करता सब डिले कटी है सरे एदे बेचे जड़े राइटर नेग ड़्यां जोड़े करिसें किश्मीई स smiled religious विछ ऐसी ऐसी फीलिंग्स शेयर इतनिया ने जो कि इस कताब रही एक मैसेज जाएगा कि अपानों किवें दे एक इनसान होना चाहिए है